देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि पिछले छः महीने से जब से सरकार बनी है, सरकार का पूरा फोकस ये है कि पिछली सरकार के कामों की समीक्षा करें। कभी लास्ट छः महीने के कामों की समीक्षा हो रही है, कभी नियुक्तियों की समीक्षा हो रही है, कभी पट्टों की समीक्षा हो रही है, अब जिलों की समीक्षा हो रही है, इससे पहले योजनाओं की समीक्षा हो रही थी। हमें कोई ऐतराज नहीं है, वो खूब समीक्षाएं कराए, लेकिन सरकार का विजन क्या है, ये करना क्या चाहते हैं, ये 5 साल में प्रदेश को किस स्तर पर ले जाना चाहते हैं, इनकी योजनाएं क्या है कि rajasthan कैसे आगे बढ़ेगा, किस प्रकार की योजनाएं प्रदेश के अंदर बनेंगी जिसका लाभ लोगों को मिले। आज जिले जो बने हैं, मैं समझता हूं ये जिले काफी पहले बन जाने चाहिए थे। मैं बॉर्डर पे रहता हूं, पास में हरियाणा प्रदेश है, हर 30 किलोमीटर के बाद में जिले बदल जाते हैं। हमारी तो तहसील नहीं है, उससे छोटे वहां के जिले हैं और वहां की जो गवर्नेंस है वो तुरंत पहुंचती है। आज इतना बड़ा प्रदेश और मात्र 33 जिले थे, आज 50 जिलों की जो संख्या हुई है, मैं समझता हूं इसमें सरकार को आगे बढ़ते हुए ये कहना चाहिए था कि हम इनकी कोई कमी बेशी रही उसको पूरी करेंगे और कोई जरूरत हुई तो नए जिलों का गठन और करेंगे। तो मैं समझता हूं कि एक अच्छा मैसेज प्रदेश के अंदर भी जाता है और इनका विजन भी झलकता। बाकी तो इसमें तो ये झलक रहा है कि कहीं ना कहीं भाई पुरानी सरकार ने जो किया है उस पर रोक लगाओ, नए तरीके से उसको करो।
आपको लगता है कि वर्तमान में जरूरत थी, क्योंकि चुनाव के अंतिम समय में अशोक गहलोत सरकार ने एक नए जिलों का गठन किया था और कुछ दूदू ऐसे जिले तो ऐसे हैं जहां पर एक ही विधानसभा और जिला बना दिया।
देखिए, लोकल परिस्थिति क्या है, हेडक्वार्टर से दूरी क्या है, लोकल जनसंख्या क्या है, ये सारे मापदंड हैं। इन सबको देखते हुए मैं समझता हूं दूदू की चर्चा कई बार हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है। दूदू से भी छोटे जिले, जिले देश के अंदर आपको देखने के अंदर मिल जाएंगे। कई तो अपने जिलों से के बराबर के तो राज्य हैं, पर जितना छोटा अगर हमारा जिले, तहसील, हमने ग्राम पंचायतें बनाई, नई पंचायत समितियां बनाई, हमने नगर पालिकाएं बनाई, हमने नई तहसील, नए जिले इसलिए बनाए ताकि लोगों के पास गवर्नेंस जल्दी पहुंचे, उनको फायदा मिले, लोगों को परेशानी नहीं हो। काफी दूरियां तय करके लोगों को जाना पड़ता है हेडक्वार्टर्स पे, तो ये सुविधाएं नजदीक मिले। देखिए, मैं ये कहना चाहूंगा कि पिछले छह महीने से जब से सरकार बनी है, सरकार का पूरा फोकस ये है कि पिछली सरकार के कामों की समीक्षा करें। कभी लास्ट छह महीने के कामों की समीक्षा हो रही है, कभी नियुक्तियों की समीक्षा हो रही है, कभी पट्टों की समीक्षा हो रही है, अब जिलों की समीक्षा हो रही है, इससे पहले योजनाओं की समीक्षा हो रही थी। हमें कोई ऐतराज नहीं है, वो खूब समीक्षाएं कराए, लेकिन सरकार का विजन क्या है, ये करना क्या चाहते हैं, ये 5 साल में प्रदेश को किस स्तर पर ले जाना चाहते हैं, इनकी योजनाएं क्या है कि rajasthan कैसे आगे बढ़ेगा, किस प्रकार की योजनाएं प्रदेश के अंदर बनेंगी जिसका लाभ लोगों को मिले। आज जिले जो बने हैं, मैं समझता हूं ये जिले काफी पहले बन जाने चाहिए थे। मैं बॉर्डर पे रहता हूं, पास में हरियाणा प्रदेश है, हर 30 किलोमीटर के बाद में जिले बदल जाते हैं। हमारी तो तहसील नहीं है, उससे छोटे वहाँ के जिले हैं और वहाँ की जो गवर्नेंस है वो तुरंत पहुँचती है। आज इतना बड़ा प्रदेश और मात्र 33 जिले थे, आज 50 जिलों की जो संख्या हुई है, मैं समझता हूँ इसमें सरकार को आगे बढ़ते हुए ये कहना चाहिए था कि हम इनकी कोई कमी बेशी रही उसको पूरी करेंगे और कोई जरूरत हुई तो नए जिलों का गठन और करेंगे। तो मैं समझता हूं कि एक अच्छा मैसेज प्रदेश के अंदर भी जाता है और इनका विजन भी झलकता। बाकी तो इसमें तो ये झलक रहा है कि कहीं ना कहीं भाई पुरानी सरकार ने जो किया है उस पर रोक लगाओ, नए तरीके से उसको करो।
आपको लगता है कि वर्तमान में जरूरत थी, क्योंकि चुनाव के अंतिम समय में अशोक गहलोत सरकार ने एक नए जिलों का गठन किया था और कुछ दूदू ऐसे जिले तो ऐसे हैं जहां पर एक ही विधानसभा और जिला बना दिया।
देखिए, लोकल परिस्थिति क्या है, हेडक्वार्टर से दूरी क्या है, लोकल जनसंख्या क्या है, ये सारे मापदंड हैं। इन सबको देखते हुए मैं समझता हूं दूदू की चर्चा कई बार हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है। दूदू से भी छोटे जिले, जिले देश के अंदर आपको देखने के अंदर मिल जाएंगे। कई तो अपने जिलों से के बराबर के तो राज्य हैं, पर जितना छोटा अगर हमारा जिले, तहसील, हमने ग्राम पंचायतें बनाई, नई पंचायत समितियां बनाई, हमने नगर पालिकाएं बनाई, हमने नई तहसील, नए जिले इसलिए बनाए ताकि लोगों के पास गवर्नेंस जल्दी पहुंचे, उनको फायदा मिले, लोगों को परेशानी नहीं हो। काफी दूरियां तय करके लोगों को जाना पड़ता है हेडक्वार्टर्स पे, तो ये सुविधाएं नजदीक मिले।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।